MX player pro जैसा आप simple video player चाहते हैं, सारे इंटरफेस और फीचर्स आपको MX player pro जैसा मिले, ad free हो, play store में available हो, उसी के साथ साथ मिनिमल डिज़ाइन के साथ आए और सभी वो फीचर्स जो आप MX player pro में एंजॉय करते हैं यहाँ भी एंजॉय कर पाएँ। तो दोस्तों वीडियो इंटरेस्टिंग होगा, रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो के साथ आप अंत तक जुड़े रहें और इस चैनल के ऊपर अगर आप नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें। और एक रिक्वेस्ट मैं करना चाहूंगा, इस वीडियो को आप जरूर लाइक करें। इस वीडियो में लाइक टारगेट सेट करते हैं 50 लाइक्स, जो कि आप एक घंटे में कर देंगे, मैं जानता हूं।
तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और इसमें पहला जो video player आपको देखने को मिल रहा होगा जो कि सिंपल है, मिनिमल है, उसी के साथ साथ MX player pro जैसा feature आपको यहाँ मिलने वाले हैं। VLC media player opening interface कुछ इस तरह का आता है दोस्तों। आपको सिंपली यहाँ टैप करके अलाउ कर देना होगा। यहाँ आप जस्ट प्रोसेस को इस तरह फॉलो करें। ओपनिंग इंटरफेस कुछ इस तरह का आएगा। थोड़ा सा लोडिंग लेने के बाद दोस्तों आपके सामने सारे फीचर्स हाजिर हो जाएगा। तो फिलहाल नीचे आपको कुछ ऑप्शन मिल रहे हैं, ऑडियो, वीडियो, ब्राउजर, फिर प्ले ऑप्शन, फिर यहाँ आपको मोर ऑप्शन भी दिया गया है। यहाँ सिंपली अगर आप टैप करते हैं तो आप सेटिंग सेक्शन में भी जा सकते हैं। कुछ चीज़ आपको डिस्कवर करना होगा दोस्तों, आप ये खुद ब खुद कर लेंगे, मैं जानता हूँ। जैसे कि यहाँ आप इंटरफेस में जाके बहुत कुछ चेंज भी कर पाएंगे। यहाँ दोस्तों आपको पिप मोड भी दिया जाता है, मतलब पिक्चर इन पिक्चर मोड। चलिए वीडियो प्ले करने के बाद ये किस तरह दिखेगा मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सिंपली इस तरह अगर आप टैप करते हैं तो इस तरह ऑप्शन आएगा। यहाँ आपको ब्राइटनेस गेस्चर मोड, उसी के साथ साथ ऑडियो लाउडन करने के लिए भी गेस्चर मोड दिया गया है। तो सिंपली दोस्तों MX player pro में भी इस तरह का feature आपको मिलता है, लेकिन लुक थोड़ा सा डिफरेंट है। इसको अगर आप MX player pro जैसा करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ आपको जाना होगा। यहाँ देखिए ग्रुप वीडियो ऑप्शन है, सिंपली इस तरह आप टैप करें, group video by name, group video by folder. Simply इस तरह आप ग्रुप वीडियो बाय फोल्डर कर दें और यहाँ देखिए आपको डिस्प्ले इन लिस्ट ऑप्शन मिल रहा है। सिंपली इस तरह आप डिस्प्ले इन लिस्ट कर दें तो देखिए MX player pro जैसा आपको फोल्डर वाइज हर वो वीडियो फोल्डर दिखा रहा है जहां आप अपने वीडियो को रखे हैं दोस्तों। तो फोल्डर के ऊपर टैप करें, आपको वो सारे वीडियो देखने को मिल जाएगा जो कि आप फोल्डर वाइज रखे हैं। एक चीज दोस्तों मैं आपको यहाँ मेंशन करना चाहूंगा, यहाँ आपको रीनेम करने का ऑप्शन नहीं दिया जाता। फिलहाल आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ आपको शेयरिंग ऑप्शन दिया गया है। हर वो प्लेटफॉर्म में VLC media player को यूज करके ही आप अपने वीडियो को भी शेयर कर पाएंगे। अब दोस्तों लिस्ट में दूसरा simple video player है you player. Simple सा ऐप है दोस्तों, आपको ये MX player pro की याद दिलाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं सारे लुक दोस्तों MX player pro जैसा ही है। सिंपली हर फोल्डर में अगर आप टैप करते हैं तो वही इंटरफेस आपको यहाँ देखने को मिलता है। आप यहाँ देख सकते हैं वही सारे फीचर्स आपको यहाँ भी दिया गया है। कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स आपको इस मीडिया प्लेयर में देखने को मिलेगा। यहाँ अगर आप टैप करते हैं तो यहाँ आपको डार्क मोड ऑप्शन दिया गया है दोस्तों। सिंपली डार्क मोड मुझे अच्छा नहीं लगता तो मैंने नहीं किया है। आपको यहाँ वीडियो ऑडियो प्लेइंग ऑप्शन भी दिया गया है, आपको सारे फोल्डर्स यहाँ दिखा देगा ऑडियो रिलेटेड। यहाँ दोस्तों आपको एम पी थ्री कटर जैसे ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ आपको सेटिंग सेक्शन भी दिया गया है जिसमें आप कुछ फेरबदल करके, जैसे कि आप कलर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ जो कलर है अगर आप चाहते हैं इसको ग्रीन करना तो इस तरह अगर आप ग्रीन कर देंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कलर पूरा पूरी चेंज हो चुका है। अब चलिए दोस्तों वीडियो प्ले करके भी देखते हैं यहाँ आपको कितने फीचर्स दिया गया है। सिंपली अगर टैप करते हैं किसी वीडियो को, आप इस तरह अगर टैप करते हैं तो ओपनिंग इंटरफेस कुछ इस तरह का आएगा। आप यहाँ इसको रोटेट भी कर पाएंगे। सिंपली चलिए यहाँ देखते हैं फीचर में आपको क्या क्या दिया जाएगा। अगर इस ग्रीन बटन में टैप करते हैं तो यहाँ आपको देखिए rotation, mute, speed, timer, popup, बहुत से ऑप्शन आपको मिल रहा है दोस्तों। यहाँ आपको इक्वलाइजर ऑप्शन भी दिया गया है। सिंपली यहाँ आप ऑडियो को इक्वलाइज भी कर पाएंगे। अगर डिकोडर की बात करें तो यहाँ आपको बहुत से डिकोडर ऑप्शन भी दिया गया है दोस्तों। यहाँ आप देख सकते हैं जो जो फीचर आपको MX Player Pro में मिलता था यहाँ भी दिया गया है। यहाँ आप वीडियो को 10 मिनट करके स्किप भी कर पाएंगे, यहाँ आप लॉक कर पाएंगे, फुल स्क्रीन मोड में भी इस तरह आप चला पाएंगे। अब दोस्तों हर video player में एक चीज को मैं जरूर चेक करता हूँ, यहाँ आपको रीनेमिंग ऑप्शन दिया जाता है कि नहीं। तो दोस्तों अगर किसी वीडियो को इस तरह आप सिलेक्ट करें तो यहाँ देखिए आपको रीनेमिंग ऑप्शन दिया गया है। ये थे दोस्तों दो simple video player के बारे में इन्फॉर्मेशन। होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल साबित हुआ होगा। अगर है तो किसी सोशल प्लेटफॉर्म में इस वीडियो को जरूर शेयर करें। तो चलिए बहुत हो गया बकबक, वीडियो को यहीं पे कंक्लूड करते हैं।